हेलो फ्रेंड, चलिए आज बनाते हैं बच्चों के टिफ़िन के लिए, ब्रेकफास्ट के लिए, या बच्चों को ज़ोरों सी भूख लगी हो ना, बस आप ये बना के उनको दीजिए, उनको बहुत पसंद आने वाला है। तो आज मैंने कॉर्न चीज़ पराठे की बहुत ही क्विक से पाँच मिनट में बनने वाली ये रेसिपी शेयर की है। बच्चों को दीजिए, बड़ों को दीजिए, झटपट मॉर्निंग के टाइम में आप इसको बना के बच्चों को दे दीजिए, बच्चों का दिल खुश हो जाएगा एकदम कॉर्न चीज़ी पराठा खा के, और उनको बहुत पसंद आएगा। चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो बस इसको बनाने के लिए आपको आधा कप गेहूँ का आटा लेके अच्छे से गूँथ लेना है, यानी नीट कर लेना है। मैंने पहले से ही नीट करके रख लिया था। ये सेमी सॉफ्ट डो लगाना है आपको। आटा जो है ना आपका वो टाइट नहीं होना चाहिए। तो आप इसके जगह मैदे से ही बना सकते हैं, बट आप इसको हेल्दी तरीके से बनाइए। तो मैंने यहाँ पे गेहूँ का आटा लिया है। अब पिज़्ज़ा बर्गर वाला टेस्ट अगर लाना है तो वो आप मैदा का यूज़ कर सकते हैं, बट वो हेल्दी ऑप्शन नहीं होता, तो आप उसको अवॉइड करें। और इसमें एक एक चम्मच Chilli Flakes और Oregano ऐड करना है आपको। तो अगर आप फ्रेश आटा लगा रहे हैं तो आप उससे साथ ही सारी चीज़ों को मिक्स करें और नीट करें। मैं जब इसको नीट कर रही थी तब मैं इसमें नहीं डाली थी। मैं आपको ये बता रही थी कि अगर आपने तुरंत आपको बनाना और आटा आपका रखा हुआ है फ्रेश आटा, तो आप उससे भी बना सकते हैं। ये नहीं कि आपको आटा गूँथने की ज़रूरत अगर नहीं है तो बस आप इस तरीके से ऐसे डालकर मिक्स कर सकते हैं। तो उसमें मैंने क्या Chilli Flakes और थोड़ा सा Oregano, थोड़ा सा पिंच ऑफ मैंने कैरम सीड्स यानी अजवाइन डाला था, थोड़ा सा सॉल्ट इनको डालकर अच्छे से मिक्स कर लिया था। इनसे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अब मैं सिंगल पर्सन के हिसाब से सिर्फ तीन पराठे के लिए ये परफेक्ट मैंने इतना डो लगाया है। थोड़ा सा घी हल्का सा अप्लाई कर देंगे, जैसे क्या होगा ना कि ऊपर ऐसे सूखेगा नहीं, लेयर नहीं पड़ेगी इसके ऊपर, जैसे आपके पराठे एकदम परफेक्ट बनेंगे। तो इसको हम एक साइड पे दो से तीन मिनट के लिए रख देते हैं, तब तक हम Stuffing रेडी करते हैं। तो मैंने यहाँ पे हाफ बोल बॉयल किया हुआ Frozen Corn ले लिया है, जिसको कॉर्न को मैंने लेके दो से तीन मिनट के लिए ढककर हाई फ्लेम में कुक किया था। जिससे आपके तीन मिनट में कॉर्न अच्छे से कुक हो जाते हैं। ये मैंने Frozen Corn का यूज़ किया है। उसके बाद इसमें एक चम्मच हम डाल देंगे Mayonnaise यानी मायो। दूसरा हमें डालना है यहाँ पे चीज़। तो आप चीज़ कोई भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे Mozzarella Cheese का यूज़ किया है। आप यहाँ पर कोई भी प्रोसेस चीज़, Mozzarella Cheese या कोई भी चीज़ आप यूज़ कर सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल हो। अब आपको क्या करना है, थोड़ा सा pinch of Salt डालना है, क्योंकि मैंने ये चीज़ आटे में भी डाली थी। Same red chilli flakes, oregano, ये सारी चीज़ें डाल देंगे। और आप देख सकते हैं ना, दो मिनट भी नहीं लगते, फटाफट इसको बनाइए और बच्चों को दे सकते हैं। इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे।
तो जब ये पराठा बच्चों को देंगे ना बना के या बड़ों को देंगे तो उनको बहुत पसंद आने वाला है। वो pizza paratha खाना भूल जाएंगे इसके सामने, इतना टेस्टी पराठा लगता है, आपको बहुत पसंद आएगा। तो बस आपको एक स्मॉल सा Dough ले लेना है और उसको अच्छे से रोटी के जैसा बेलना है। ना बहुत पतला होना चाहिए, ना ही बहुत मोटा होना चाहिए। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, क्योंकि जब आप इस परा, पराठे को बनाते हैं ना तो अगर ये मोटा हो गया ना तो क्या होगा ना, अंदर तो Stuffing बहुत टेस्टी लगेगी, ऊपर से खाने में बहुत ही ज़्यादा ये कच्चा लगने लगेगा। तो ये चीज़ आपका ध्यान रखना है कि आपको इतना पतला बेलना है, जैसे हम रोटी के लिए बेलते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही आपको बेलना है। मैं आपको दिखाती हूँ कि कितना मैंने बेल के रखा है इसको। तो आप इस तरीके से बेल लीजिए। और देखिए सेमी सॉफ्ट Dough लगाने से क्या होता है ना कि आपका जो पराठा होता है ना वो बहुत ही ज़्यादा खाने में टेस्टी लगता है और बढ़िया सॉफ्ट सॉफ्ट लगता है। तो आप बिल्कुल ऐसा फील आएगा आप पिज़्ज़ा खा रहे हो, बिल्कुल चीज़ी पिज़्ज़ा। तो अभी आप देखिए बिल्कुल रोटी की तरह बिल्कुल वैसे बेल लिया है, ना पतला ना मोटा। अब हमें क्या करना है, इसमें Stuffing को फिल करना है। तो अब Stuffing आप अपने हिसाब से इसमें फिल कर सकते हैं, आपको कितनी ज़्यादा रखनी है या कितनी कम रखनी है। तो मैंने टोटल डेढ़ चम्मच यहाँ पे Stuffing डाली है। तो अभी मैं एक चम्मच डाल रही हूँ और थोड़ा सा बाद में भी डालूँगी। अब दूसरा तरीका ये है कि आप इसमें कोई भी शेप दे सकते हैं। पहला कि जैसा मैं इसको दे रही हूँ ट्रायंगल शेप में, बिल्कुल बच्चों को ना एकदम नया लगेगा, बच्चे बोलेंगे वाह, उनको खाने में ही बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तो आप इस तरीके से ट्रायंगल का शेप दे के बना सकते हैं। दूसरा, आप इसको बीचों बीच में रख कर स्क्वायर का शेप दे सकते हैं, चारों तरफ हाफ हाफ फोल्ड करके बना सकते हैं। बस ये है कि आपकी Stuffing बाहर नहीं आना चाहिए, कोई भी शेप आप दे सकते हैं। तीसरा क्या है कि आप इसको चारों तरफ से पूरे में Stuffing को फैला दीजिए और ऊपर से एक दूसरा पराठा रख के एजेस को अच्छे से चिपका के भी आप बना सकते हैं। तो ये देखिए मैंने ट्रायंगल का अच्छा सा शेप दे दिया है। अब आपको ऐसे हाफ फोल्ड करना है, क्योंकि मैं ट्रायंगल का शेप दे रही हूँ। हल्के से ऐसे प्रेस करते हुए दबा देना है, ऐसे अच्छे से चिपक जाए। अब बाकी जो एजेस है ना उसमें वाटर लगा देंगे ताकि ये अच्छे से चिपक जाए और Stuffing हमारी बाहर ना आए। तो इसको लगा देते हैं और इसको भी हम ऐसे अच्छे से फोल्ड कर लेते हैं। जिस तरीके से मैं फोल्ड कर रही हूँ ना, बिल्कुल इस तरीके से आप फोल्ड कर सकते हैं। देखिए कितना बढ़िया दिख रहा है, बच्चों को ना खाने में बहुत मज़ा आने वाला है। उनको थोड़ा नए तरीके का शेप दिखेगा ना तो बहुत खुश हो जाएंगे। तो बस इस तरीके से अब जितनी भी रिमेनिंग एजेस हैं उसमें वाटर लगा के अच्छे से इसको फोल्ड कर दीजिए, जैसे आपकी Stuffing बाहर ना आए। कितना सिंपल है ये पराठा बनाने का तरीका और सिर्फ पाँच मिनट बन जाता है। तो ये देखिए एक पराठा तो हमारा रेडी हो चुका है। इसी तरीके से हम दोनों पराठे रेडी कर लेते हैं और, और फिर हम इसको कुक करके दिखाएंगे आपको।
तो आपको ऐसा लगे तो आप हल्का सा ऐसे प्रेस कर सकते हो, आपको लग रहा है ऐसा उठा उठा लग रहा है तो Stuffing आपकी इवन हो जाएगी। और ये देखिए तीनों पराठे तो हमारे यहाँ पे बन के रेडी हो चुके हैं। तो चलिए इनको कुक करना स्टार्ट करते हैं। तो तवा अच्छे से गर्म हो गया था तो मैंने एक यहाँ पे पराठे को रख दिया है। और जब दोनों तरफ अच्छा सा कलर आ जाएगा ना, तभी हमको इसको अच्छे से पलटना है। तो बस थोड़ा थोड़ा आप ऑयल ऐसे डॉट डॉट ड्रॉप ड्रॉप करके ऐसे अप्लाई कर दीजिए, जैसे ना ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे से कुक होगा। तो आप थोड़ी देर बाद देखेंगे कि अच्छे से दोनों साइड बढ़िया सी रेड कलर की लेयर, देखिए कितना बढ़िया सा डॉट डॉट पड़ गया है। तो बस आपको दोनों तरफ ऐसे जब डॉट पड़ जाए ना, तब ऑयल ऐसे अप्लाई करना है और पराठे को अच्छे से सेक लेना है। और देखते ही देखते आपका मस्त पाँच मिनट में ये पराठा बनके रेडी हो जाएगा, Corn cheese paratha. चीज़ तो बच्चों को बहुत ही पसंद आती है, तो बाहर का उनको पिज़्ज़ा दो, बर्गर दो, तो वो बहुत ही इंटरेस्ट से खाते हैं। तो बच्चों को अब ये बना के ज़रूर दें, वो भी पाँच मिनट में। सारी चीज़ें घर में अवेलेबल रहती हैं, आप झटपट बनाइए, बच्चों को टिफ़िन भी दीजिए। आपके पास बिल्कुल टाइम नहीं है, बच्चों को पाँच मिनट में कुछ देना है, बच्चों को बहुत ज़ोरों की भूख लगी है, तो आप ये दे सकते हैं। अब ऐसा टोंग ले लीजिए, यानी चिमटा, और उसको ऐसे दोनों साइड, ये तीनों साइड की जो एजेस है ना, कॉर्नर कॉर्नर की, उनके ऊपर से खड़े करके थोड़ा सा कुक कर लिए, जैसे सारी एजेस भी अच्छे से आपकी पक जाए। और ये देखिए परफेक्ट, कितना बढ़िया अच्छे से कुक हो चुका है हमारा Corn cheese paratha. इस तरीके से आपको सारे पराठे बना के रेडी कर लेने हैं। तो यहाँ मैंने दूसरा भी अच्छे से डाल दिया है और हल्का सा ऐसे प्रेस कर दीजिए, जैसे अच्छे से पक जाए। और देखते ही देखते आपके तीनों Corn cheese paratha बन के रेडी है। तो आप इसको बना के बच्चों को दीजिए, बड़ों को दीजिए, आप खाइए, आपको बहुत पसंद आएगा और अच्छा खाने में हैवी भी होता है। तो बस मैं आपको इसको कट करके दिखाती हूँ, तब आप देखिए पहले। तो अभी इसको काटते हैं, तो आप इसको किस तरीके कैसे भी काट सकते हैं। मैं इसको थोड़ा अंदर से काट के दिखाऊंगी, जैसे आपको अच्छे से दिखे कि चीज़ अच्छे से मेल्ट हुई है कि नहीं हुई है। अब चीज़ डालना पूरे तरीके ऑप्शनल है कि आपको चीज़ कितना ज़्यादा डालना है, कितना कम डालना है। बच्चों के हिसाब से बना रहे हैं तो चीज़ कम ही दें, या फिर हर किसी को चीज़ बहुत ज़्यादा नहीं खाना चाहिए, जितना चीज़ परफेक्ट था। प्लस Chilli Flakes अगर आपको स्किप करना है तो आप स्किप कर सकते हैं, बच्चों को दे रहे हैं। Chilli Flakes जनरली तीखी नहीं होती ज़्यादा, बट आप इसको अवॉइड भी कर सकते हैं। और ये देखिए एकदम चीज़ी Corn Paratha रेडी है आपका। चीज़ बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से मेल्ट हो चुकी है। तो आपको एकदम पास से दिखाती हूँ और अभी आप देखिए कितनी अच्छे से मेल्ट हो गई है। बिल्कुल पिज़्ज़ा वाला आपको इसको खा के टेस्ट आने वाला है। तो आप जब पिज़्ज़ा खाते हैं ना तो आपको जैसा टेस्ट मिलता है ना, तो सेम टेस्ट इसको खा के मिलने वाला है। इतना ज़्यादा ये टेस्टी है, यम्मी है। तो बच्चों को दीजिए, बड़ों को दीजिए। आप इसका चीज़ देख रहे हैं ना कितना ज़्यादा अच्छा इतना टेम्पटिंग दिख रहा है। तो अगर आपको और ज़्यादा चीज़ डालना है तो वो और ज़्यादा चीज़ी लगेगा, बट इतना परफेक्ट है। आप इस तरीके से बनाइए, बच्चों को दीजिए, बड़ों को दीजिए, सबको बहुत पसंद आएगा। तो एक बार जाके आप ये Corn cheese paratha ज़रूर ट्राई करें। आपको यूट्यूब में बहुत से वीडियो मिल जाएंगे, बट सबका बनाने का तरीका अलग-अलग है। कोई कोई चीज़ें स्किप कर देता है, कोई ज़्यादा कोई चीज़ें डालता है, बट आपको कोई क्विक में कुछ ऐसी चीज़ चाहिए तो आप इसको ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। तब तक के लिए बाय।